यदि आप अपने लोकल cricket match को लाइव स्ट्रीम करना चाहते हैं मोबाइल पर, तो यहाँ मोबाइल फ़ोन पर दबाइएगा। उसके बाद आपको इतना पैसा जमा करना होगा और फिर आप लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं।
यदि आप cricket खेलने के शौकीन हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। आज के video में मैंने cricheroes cricket scoring app का रिव्यू किया है। इस app का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि इसमें आप आपके शहर के और दूसरे cricket प्रेमियों से संपर्क कर सकते हैं, उनके साथ cricket खेल सकते हैं। यदि आपको अपनी cricket team के लिए किसी ग्राउंड का पता करना है, match खेलने के लिए teams का पता करना है, cricket match का tournament करवाना है, किसी टीम में एज अ प्लेयर ज्वाइन होना है, टीम के लिए स्कोरर, एम्पायर, ऑर्गेनाइजर, कमेंटेटर का पता करना है, या आप अपने match को लाइव स्ट्रीम करवाना चाहते हैं इंटरनेट पर, वो सब चीज़ें आप इस app में पता कर सकते हैं। दोस्तों, इस app में आप आपके match की scoring भी कर सकते हैं। जैसा आप इंटरनेशनल cricket match में players के स्कोर वगैरह देखते हैं, वैसा इस app में भी हो जाता है। आप सारे players के रिकॉर्ड मेंटेन कर सकते हैं। दोस्तों, ये app बहुत बड़ी है और इसमें बहुत सारे फंक्शन हैं, तो पूरी चीज़ें तो मैंने इस video में कवर नहीं की हैं, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता। कुछ चीज़ों की जानकारी मैंने आपको दी है, तो चलिए उन्हें देख लेते हैं। इस app को आप प्ले स्टोर से और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, यहां से इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए app को ओपन करते हैं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें।
देखिए, यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर डालना होगा। यदि आप मोबाइल नंबर नहीं डालेंगे तो आप app की बहुत सारी चीज़ों को यूज़ नहीं कर पाएंगे। पिन आएगा, पिन डाल दीजिएगा। लैंग्वेज सिलेक्ट कर लीजिएगा। आप चाहें तो बाद में लैंग्वेज चेंज भी कर सकते हैं। देखिए, ये है app का इंटरफेस। इस वक्त हम होम सेक्शन पर हैं। यहाँ पर बहुत सारी जानकारियाँ आती रहती हैं, इन्हें आप देख सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ लुकिंग पर आते हैं। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर ध्यान दीजिएगा। ये यूज़र प्रोफाइल है, किसी भी यूज़र की प्रोफाइल आप यहाँ से टच करके देख सकते हैं। देखिए, यहाँ पर आप अपने शहर में क्या चीज़ देख रहे हैं वो आपको डालनी होगी। पोस्ट पर जाइएगा। इस जगह पर ये पूछ रहा है what are you looking for, आप क्या देख रहे हैं। Teams for my tournament, आप क्या टीम देख रहे हैं। अ tournament टू पार्टिसिपेट, आप tournament में पार्टिसिपेट करने का देख रहे हैं क्या। An opponent to play a match, आप कोई ओपोनेंट देख रहे हैं match खेलने के लिए। A team to join as a player, कोई टीम देख रहे हैं एज अ प्लेयर ज्वाइन करने के लिए। A player to join my team, कोई प्लेयर आपकी टीम में ज्वाइन करने के लिए देख रहे हैं। अ ग्राउंड टू प्ले, कोई ग्राउंड देख रहे हैं। An umpire to hire, umpire hire करने का देख रहे हैं। A scorer to hire, scorer hire करने का देख रहे हैं क्या। ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर डालनी पड़ती हैं। Commentator to hire, commentator hire करने का देख रहे हैं क्या। A live streamer, live streamer देख रहे हैं क्या हायर करने का। तो यहाँ से आप देख लीजिएगा, यहाँ पर सारी जानकारी आती रहती है, कौन अपने match के लिए क्या चीज़ें देख रहे हैं, ये आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। माई cricket पर आते हैं। देखिए, यहाँ पर है मैचेस, tournaments, teams, हाईलाइट्स। ठीक है, यदि आप कोई match शुरू करना चाहते हैं तो यहाँ दबाइएगा स्टार्ट अ match पर।
यहाँ से आपको हेल्प मालूम चल जाएगी। यहाँ से आपको दोनों teams को सिलेक्ट करना होगा, select team A, select team B. यहाँ से आप टीम सेलेक्ट कर सकते हैं, किस किन दो टीमों के बीच में आप match करवाना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ से टीम सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ से टीम भी सिलेक्ट करनी रहती है। tournament पे आते हैं। tournament को पहले आपको रजिस्टर करना होगा तो यहाँ दबाइएगा। यहाँ से tournament रजिस्टर करना पड़ता है, ये मैं अभी आपको आगे दिखा देता हूँ। यदि आप इससे बाहर निकलना चाहते हैं तो यहाँ दबाइएगा। इसके बाद I was just testing यहाँ दबाइएगा और डन कर दीजिएगा। यहाँ पर teams पर आपकी teams दिखाई देंगी, कौन-कौन सी टीम आपने ऐड की हुई हैं। यहाँ पर हाईलाइट्स रहती हैं match की, यदि आपने match को लाइव किया होगा तो उसके हाईलाइट्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। मोर को दबाते हैं। देखिए यहाँ कम्युनिटी पर आते हैं। देखिए मेरा शहर जबलपुर है, यहाँ आपको दिख रहा होगा। तो यदि आप अपने शहर में कोई एकेडमी पता करना चाहते हैं तो यहाँ दबाइएगा। यहाँ से आप लोकेशन सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप सॉर्ट कर सकते हैं। रेटिंग्स क्या है, हाई टू लो है, डिस्टेंस क्या है, पास से दूर है, नेम क्या रहेगा, ये आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिस्ट दिखाई दे रही है, यहाँ पर इन एकेडमीज में जाके आप cricket सीख सकते हैं। देखिए यहाँ पर ग्राउंड का मालूम चल जाएगा कौन-कौन से ग्राउंड हैं आपके पास। रजिस्टर को दबाइएगा, अलाउ करिएगा लोकेशन को। ग्राउंड को रजिस्टर करने के लिए आपको ये सब चीज़ें फिल करनी होंगी। देखिए यहाँ पर आपको शॉप्स मिल जाएंगी। ऑर्गेनाइज़र, यहाँ पर आपको ऑर्गेनाइज़र का मालूम चल जाएगा, या स्कोरर का, या एम्पायर का, कमेंटेटर का, स्ट्रीमर का, टी शर्ट वेंडर्स का, ट्रॉफी वेंडर्स का, bat manufacturer, physio and fitness trainer का मालूम चल जाएगा। यहाँ पर पर्सनल कोचिंग लेना हो किसी से तो यहाँ पर मालूम चल जाएगी। बॉक्स cricket एंड नेट पर प्रैक्टिस करना चाहते हो तो वो कहाँ पर होती है यहाँ से मालूम चल जाएगी। तो कम्युनिटी में आपको ये सब जानकारी देखने को मिलती है। थ्री लाइन्स पे दबाते हैं, यहाँ हम करते हैं ऐड अ tournament. यहाँ पे टच करके बैनर ऐड कर सकते हैं। ये हो गया हमारा बैनर, डन करते हैं। ये लोगो यहाँ पर डालते हैं tournament का नाम। यहाँ पर जिस सिटी में tournament खेला जाना है उसे डालिएगा। यहाँ पर किस ग्राउंड में खेलना है उसका नाम, ग्राउंड का नाम लिखिएगा। देखिए यहाँ पर आपके शहर के सारे ग्राउंड्स के नाम आ जाएंगे, ठीक है। तो आप अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा। ऐड ग्राउंड करते हैं। आप चाहें तो एक से ज़्यादा ग्राउंड भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर ऑर्गेनाइज़र का नाम, यहाँ पर ऑर्गेनाइज़र का नंबर, यहाँ पर ईमेल, यहाँ पर tournament की डेट, ये हम कर देते हैं दो जून से रहेगा सात जून तक, ठीक है। आप अपने हिसाब से डेट देख लीजिएगा। tournament की कैटेगरी क्या रहेगी यहाँ से देख सकते हैं, ओपन, कॉर्पोरेट, कम्युनिटी, स्कूल, हम इसे कॉलेज कर देते हैं। बॉल टाइप क्या रहेगा, टेनिस, लेदर या अदर, तो हम टेनिस पे ही रहने देते हैं। पिच टाइप क्या रहेगी, rough, cement, turf, astroturf, matting, तो हम रफ कर देते हैं।
match टाइप क्या है, limited overs, box, turf cricket, pair cricket, test match, the hundred, तो हम कर देते हैं लिमिटेड ओवर्स। यदि आपको teams चाहिए आपके tournament के लिए तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। यदि आपको ऑफिशियल्स चाहिए जैसे कि एम्पायर और स्कोरर तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर हम दबाते हैं, करते हैं नेक्स्ट। tournament की लोकेशन क्या रहेगी यहाँ से डाल दीजिएगा। Enter total number of teams, कितनी teams खेलेंगी, हम करते हैं पाँच teams. विनिंग प्राइस क्या रहेगी, कैश रहेगा। match क्या रहेगा, ऑल डेज़ में रहेगा। ओके, यहाँ पर हम कर देते हैं कंटिन्यू। match में अब आपको क्या चाहिए, what do you need, umpire चाहिए, स्कोरर चाहिए, लाइव स्ट्रीमर चाहिए, कमेंटेटर, यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। कितने दिन के लिए चाहिए यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। कि एक दिन में कितने match होंगे यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। बजट क्या रहेगा यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। हम कर देते हैं 1100 से 1500। पर match का कितना पैसा रहेगा यहाँ से हम कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर ऑफिशियल्स आपको कैसे कांटेक्ट करेंगे, cricheroes डीएम से, व्हाट्सएप से या कॉल से, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। हम cricheroes डीएम कर देते हैं, आप चाहें तो व्हाट्सएप या कॉल कर दीजिएगा। देखिए समर tournament हमारा क्रिएट हो गया है। यदि आप teams ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ दबाइएगा, यहाँ से आप teams को इनवाइट लिंक भेज सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा। teams की पॉइंट्स टेबल यहाँ पर रहेगी, अभी teams ऐड नहीं है। स्पॉन्सर्स यहाँ पे रहेंगे, ठीक है। ऐड स्पॉन्सर करके आप स्पॉन्सर को ऐड कर सकते हैं। थ्री लाइंस पे दबाते हैं। यदि आप कोई match स्टार्ट करना चाहते हैं तो यहाँ दबाइएगा। match कैसा रहेगा, tournament या इंडिविजुअल, तो हम करते हैं इंडिविजुअल। नेक्स्ट, कौन सी टीम रहेंगी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। Select team A, team A रहेगी हमारी ए बी सी, ठीक है। डन करते हैं। प्लेयर को ऐड करने के लिए यहाँ दबाइएगा, यहाँ से आप इनवाइट लिंक भेज सकते हैं या ऐड वाया फ़ोन नंबर, यहाँ से फ़ोन नंबर ऐड कर सकते हैं। यहाँ से आपको टीम बी के players को ऐड करना होगा। क्रिएट योर टीम को दबा के आप टीम क्रिएट कर सकते हैं।
app के माध्यम से जब कोई संपर्क करता है तो ऐसा नोटिफिकेशन बन के आ जाता है, इसे आप खोलिएगा और यहाँ पर देखिए इन्होंने मैसेज भेजा हुआ है। मैसेज एक्सेप्ट करके आप इनसे बातचीत कर सकते हैं और व्यू प्रोफाइल को दबाकर इनकी प्रोफाइल देख सकते हैं।
और भी ज़्यादा जानकारी के लिए आप cricheroes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को विजिट कर लीजिएगा। यदि आप अपने match को लाइव करना चाहते हैं, यहाँ दबाइएगा थ्री लाइन्स पे, इसके बाद जाते हैं गो लाइव पर। मोबाइल फ़ोन से आप लाइव स्ट्रीम करना चाहते हैं या डीएसएलआर से, यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। हम करते हैं मोबाइल फ़ोन। देखिए यहाँ पर आपको इतना पैसा खर्च करना होगा, उसके बाद आप आपके match को लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं।
cricket की बॉल बाय बॉल कमेंट्री यदि आप सुनना चाहते हैं तो इसके लिए ये वाला वीडियो देखिएगा। कीप लर्निंग, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर करें सभी के साथ।